हेलो एब्रीबाड़ी वैलकम बैक टो आई यूट्यूब चैनल न्यूटर आई होब आप सब अच्छे होंगे आपके MSTCT की प्रेपरेशन बहुत ही धुमधाम से चलिए होगे तो आज का वीडियो हर एक वीवर के लिए है जिसको कुछ भी डाउट हो कुछ भी सजेशन चाहिए हो कुछ भी स्ट्राटजी चाहिए हो जो भी क्लारिफिकेशन चाहिए हो MSTCT exam के बाए में हर एक चीज आपके क्लियर होना लिए इसलिए वीडियो जो है हर एक टाइप की वीवर के लिए है इसलिए आप लोगों को मुझे प्रामिस करना है कि आप लोगों भी स्किप नहीं करेंगे वीडियो एंड तक बने रहेंगे और मेरी बातों को ध्यान से सुनकि उनका नोल डाउन करेंगा जिससे कि आपको फुचर में हेल्प हो सके अगर आप नए सब्सक्राइब रहें तो जहूर हमाई साथ जुड़ जाईए हमें सब्सक्राइब करें जिससे कि आप तक डेली अपडेट्स पहुंच सके तो वीडियो शुरू करते हैं अभी सबसे पहला कन्फूजन जो है वो MSTCT के डेट्स करें तो अब सर ने जिससे वीडियो निकाली थी और उन्होंने बोला था कि आपका जो एक्जाम है वो सब्टेंबर में हो सकता है उन्होंने बहुत सा रीजन्स भी दिये थे आपको लेकिन हम सबको किसी को भी कोई clarity नहीं है इस बाद कि कोई assurity नहीं है तो आके उस दो windows खुलती है MSTCT के exam की एक आपके bit set के exam की जस्ट बाद और J.E. में इसके पहले यानि की 10 से 20 ओगस्ट ठीक है 15 से 20 ओगस के बीच में एक window है आपके पास और एक आपके पास J.E. के 3rd attempt के बाल 4th attempt के बाल एक window है सब्टेंबर की before your knee take तो अब इन दोन windows में से किसी लिए window हो सकता है कि कि हम से अपना prediction दे सकता है लेकिन कोई confirmation नहीं दे सकता आपको जब तक हमें कुछ पता नहीं रगता तो आप लोगों को क्या करना है आप लोगों को यह जीम करके चलना है जो हम पहले से बोलते हैं आ रहे हैं आपको क्या कि 15 ओगस्ट के आसपास एक्जैम होना है उसी डेट को लेके चलिए अपना portion तपता खतम करें पोस्पांट हुआ तो बहुत ही अच्छा है और प्रेप लेटी सप्टेंबर की है पर आप लोगों अपनी पढ़ाई 15 ओगस से पहले पहले कम्प्लीट कर लेज़ें तो यह पहला डाउट आप लोगों का क्लियर होगे अब दूसरी चीज आप लोगों की क्या थी कि हम प्रेपरेशन कैसे करें ठीक हमाई पस कितने दिन बच्चे ह ठीक है तो इसके लेएक फॉर्मिला है जिसको मैं बूलती हूँ PCM जैसे आप लोगों को PCM है वैसे ही मैं आप लोगों को एक फॉर्मिला देना लियो PCM बायो वाले बुरा मत मालिएगा आप लोगों के लिए भी फॉर्मिला आ जाएगा ठीक है आप लोग भी यही फॉर् नहीं कर सकती हुँगे, आपका स्कोर अच्छा हैं ठीक है, आपको जो है प्रैक्टिस करना बहुत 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 जड़ा सबसathy speed करना है, आपको भीक्राइब करना है ठीक है डियों को PREVIOUS डूरी पढ़ोयों टार्गेट के competitive section वो सब की practice करना बहुत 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 ज़ाद ज़ाद हो ठीक है तो सबसे पहले आपका है practice and previous year questions ठीक है अब M जो है that stands for mock test अब mock test की क्या importance है आप लोग जब full length का paper देखते हो ठीक है तो आपके इतने साथ chapters जो revise की होते हैं पड़े होते हैं उनको कब कैसे apply करने आपको वो पता लगता है आपके time constraint होता है तो आप pressure में कैसे काम करोगा आपको वो समझ में आता है ठीक है अब और जाना mock test देते तो आपकी by default 150 questions solve होई जाता है आपको मन कर रहा हो चाहे नहीं कर रहा हो time table है schedule है तो आपको करना ही पड़ते है ठीक है आपकी ranking बता लगती है तो आपको समझ में आता है competition कितना है ठीक है solutions, PDF अगर सब कुछ आपको मिलता है तो आपको समझ में आता है कि आपनी mistakes को कैसे से कहाँ आपने सुधार सकते है अगर आप practice नहीं करोगे mock test तो आपको feel ही नहीं आईगा आपको पदा ही नहीं लगेगा कि आप कैसा perform करें तो हम लोगों ने भी एक series टार्ट किया है जिसकी price एकदम chocolate जितनी है अगर आप लोगों को enroll करना है तो आप description box में google form की link दिये उसे ज़रूर भर दीची और मेरी बात मानी है आप लोगों को बहुत ज़्यादा beneficial होगा तो mock test practice करना बहुत ज़्यादी आपके लिए ज़रूर एंडूल हो जाए C, C stands for consistency ठीक है आप लोगों को अपनी पढ़ाई में consistent होना ज़रूरी है ठीक है last के 25 नों में हां मैं जानते हैं आप कभी का पढ़ने का मन नहीं कता है तो OK, उस दिन मत पढ़िए एक अध दिन आप 25 नों में से छोड़ सकते हो लेकिन ऐसा नहीं है कि आप 20 पढ़ाई को आप 25 नों में से 20 दिन ब्रेक लोगे और 5 दिन पढ़ोगे अभी की महनत ह आपके बास अभी पढ़ लो अच्छे से अच्छा स्कोर लेके आपाऊ ठीक है अभी एक बाद से कॉलिज में दाखिला होगा एडमिशन होगया तो आप लोग बार में बहुत सुखी हो ठीक है तो अभी आप लोगों को एक दम कंसिस्टेंटली पढ़ाई करने हैं अपना टा करें विद कंसिस्टेंट हाडव ठीक है सी एंबी वाले बुरा निमाने इसले इस फॉर्मिलर का हम थो मोडिफार करते हैं पी सी एंबी ठीक है प्राक्टिस प्रिवियर से और क्वेस्टिन्स सी कंसिस्टेंट्सी एम मॉक टेस्ट और बी है आपका बैलेंस किस चीज़ दे बैलेंस ठीक है आप लोग पढ़ रहे हो पढ़िये ठीक है लेकिन पढ़ाई के साथ आपके बाकी चीज़ों का भी बैलेंस मेडिटेशन एक्सराइज वागरे आप 15-20 मिट रोज अपना निकाल सकते हैं ठीक है एंड बैलेंस बीइन स्टाडिज मतलब ठीरी और करने और रोजाना आपको 300 questions at least practice करने कैसे 150 आप mock test से कर सकते हैं हमारी ठीक है 150 आप खुद से अपने प्रिवेसर के questions टार्गेट पप्लिकेशन से कर सकते हैं तो अगर 300 questions रोज करोगे ठीक है proper balance create करोगे अपना ठीक है ऐसा निकी बहुत जादा ही theory कर रहे है या बहुत बहुत ज़रूरी है आपको practice करना बहुत ज़रूरी है consistently अपनी hard work करते हैं बहुत ज़रूरी है और balance create करना अपनी studies में भी और studies और exercise meditation मगरे में भी और motivated हैं आप हो जीके बिलकुल भी अपने motivation को lose नहीं करना है सब बच्चे आपे कर सकते हैं सब अच्छे से पढ़ो सब mock test सब कुछ अच्छे से पढ़ाई करो theory करो important chapters करो जितनी बहुत अभी लास्ट के पीस बच्चे से दिनों में कर सकते हैं उतनी कर लो इस चैनल पर आप लोग interview देने जरूर रहेंगे इतना अच्छा score आप लोग करेंगे तो जरूरी साही strategies को करिएगा इंजाम टेर्ट्स के मैंने आपको clear कर दिया है next video कि इस topic पर चाहिए जरूर बताएगा वीडियो अच्छी लगी है तो जरूर लाइक करिए हमें motivation मिलता है चैनल पर नए हैं तो subscribe करिए दोस्टों के साथ जरूर शेयर करिए और telegram ग्रूप पर जोईन हो जाएए बहाँ पर हम सारे previous questions शेयर कर च Study well, take care